जय श्री बालाजी। संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमिरे हनुमत बलबीरा। आप सभी का बालाजी के दरबार में स्वागत है। होली और दीपावली ही ये दो ऐसे पर्व हैं जब अच्छी और बुरी शक्तियाँ सबसे ज़्यादा प्रभावशाली होती हैं। जिस प्रकार पूजा फल देती है, ठीक उसी प्रकार इन दिनों किया गया पाठ, तंत्र मंत्र, जादू टोना टोटका सबसे ज़्यादा रंग दिखाता है। इसलिए इन दिनों शाम के समय मीठा खाकर रात के समय खुशबूदार सेंट आदि लगाकर बाहर नहीं जाना चाहिए। चौराहों और तिराहों को देखकर पार करना चाहिए। महिलाओं और कुंवारी लड़कियों को बाल खोलकर घर की छत पर सुनसान जगह पर रात में अकेले घूमना नहीं चाहिए, क्योंकि इन दिनों तांत्रिक हवाएँ सबसे ज़्यादा चलती हैं और हवा किसी की सगी नहीं होती। छोटी से छोटी शक्ति भी इन दिनों ताकतवर हो जाती है। इसका कारण है तंत्र शास्त्र साधना और उसके विधि विधान को गुप्त रखने के लिए कई आध्यात्मिक कारण हैं। ऐसे में तंत्र शास्त्र में कई विधान हैं, जैसे कि टोना टोटका, उपाय, उतारा, साधना सिद्धि आदि। टोना का उपयोग शत्रु के अनिष्ट के लिए होता है, जबकि टोटका का स्वार्थ पूर्ति के लिए किया जाता है, परंतु इसमें किसी का बुरा नहीं होता। तंत्र शास्त्र का उपयोग त्योहारों के आते ही आरंभ हो जाता है, मगर तंत्र शास्त्र के अनुसार दीपावली पर किए गए टोटके सबसे ज़्यादा प्रभावशाली होते हैं। दीपावली पर मंत्र जगाए जाते हैं, सिद्धि किए जाते हैं, वह विशेष सिद्धियों पर विजय पाई जाती है। इस सुंदर संसार की रचना के साथ ही कई चीज़ों का आविष्कार हुआ है। जैसे जैसे मनुष्य ने प्रगति की, अपने स्वार्थ, पुरुषार्थ, परोपकार के लिए कुछ न कुछ खोजता रहा है। ये जिज्ञासा संसार में सदैव प्रबल रहती है। कई ऐसे सिद्ध मुहूर्त होते हैं जिनमें तंत्र शास्त्र में रुचि लेने वाले तथा इसके प्रकांड ज्ञाता तंत्र मंत्र की सिद्धि प्रयोग व क्रिया किया करते हैं। इन मुहूर्तों में सबसे प्रबल मुहूर्त है धनतेरस, खास तौर पर दीपावली की रात, होली, दशहरा, नवरात्रि और महाशिवरात्रि। इसमें दीपावली की रात्रि को तंत्र शास्त्र की महारात्रि कहा जाता है।
दीपावली की महारात्रि को महालक्ष्मी अपनी बहन दरिद्रता के साथ पृथ्वी लोक की सैर पर आती हैं। जिस घर में साफ सफाई और स्वच्छता रहती है वहाँ महालक्ष्मी अपने कदम रखती हैं और जिस घर में स्वच्छता नहीं होती वहाँ दरिद्रता अपना वास कर लेती हैं। हमारे चारों वेदों में से जादू टोना व टोटका आदि का संबंध ऋग्वेद काल से माना जाता है। अर्थवेद में भी इनका वर्णन है। कई जगहों पर नवरात्रि शुरू होते ही लोग किया कराया आदि करने लगते हैं तथा उनका यह क्रम दीपावली के खत्म होने पर बना रहता है। यहाँ तक कि आपने देखा होगा घर में बुजुर्ग स्त्रियों द्वारा भी घरेलू टोटके अपनाए जाते हैं। यह केवल गांवों और कस्बों तक ही सीमित नहीं बल्कि छोटे बड़े शहरों में भी किए जाते हैं। त्योहारों के समय जब किसी दूसरे घर में से मिठाई आदि आता है तो घर की महिलाएं उसमें से चुटकी भर निकाल कर फेंक देती हैं। इसके बाद ही वह परिवार सदस्यों को खाने के लिए देती हैं। उनका मानना होता है कि अगर खाने में कोई टोना टोटका किया गया होगा तो परिवार पर इसका गलत प्रभाव नहीं पड़ेगा। धनतेरस से भाई दूज तक के समय का विशेष ध्यान रखें। हनुमान जी का तिलक और भभूत मस्तक पर लगाएं। हनुमान जी चालीसा का पाठ सुबह शाम करें। यह पाठ रक्षा तो करेगा ही, इसके शुभ परिणाम भी आपके जीवन में होंगे। अगर बालाजी का जल आपके घर में है तो उसका सेवन करें, करने के बाद ही बाहर जाएं, नहीं तो आप हमारी संस्थान से भी मंगवा सकते हैं। एक लोहे का टुकड़ा, दो लौंग और कपूर पोटली में बांधकर रखने से भी अला बला दूर रहती है। घर के बाहर पीली सरसों में काले तिल मिलाकर घर के मुख्य द्वार के कोने में रखने से बुरी शक्तियां घर में प्रवेश नहीं करती। गंगा जल में तुलसी के दो पत्ते सेंधा नमक में डालकर रखने से नज़र दोष नहीं लगता। दीपावली पर तेल का दीपक जलाएं और दीपक में एक लौंग डालकर हनुमान जी की आरती करें। दीपावली का त्यौहार धन का प्रतीक है और धन के लिए ज़रूरत होती है कमाने की। आपकी आय में वृद्धि के दो उपाय मैं आपको बता रहा हूँ। दीपावली की शाम में साबुत उड़द, दही और सिंदूर लेकर पीपल की जड़ में रखें और एक दीपक जलाएं। इससे आपकी आय में वृद्धि होगी। दीपावली के दिन पीपल के पत्ते पर कुमकुम लगाकर उस पर बूंदी के दो लड्डू रखें और हनुमान जी को भोग लगाएं। इससे आय में आ रही बाधाएं दूर होंगी। बालाजी महाराज आपका मंगल करें, जीवन खुशियों से भरें, अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें। जय श्री बालाजी।
आप हमारे santvani channel को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारी किसी भी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिले।